नागोर का ऐसा गाउं जिसके इस्तापना चांदी का हल चला कर राजा करण सिंग द्वारा की गई थी ये राजा पिकानेर के राज परिवार से तालुक रखते थे जानकारी के लिए बता दें आपने कैई ऐसे गाउं के बारे में सुना होगा जिसकी देविये सक्तियों या अन्या चमतकारी के वज़े से इस्तापना हुए लेकिन इस गाउं की राजा जाट परिवार से समझ रखने के कारण चांदी का हल चला कर इस गाउं की इस तापना की और साती जानकार्य के लिए बता दें यह गाओ नागूर के एक सक्सम में से एक आता है वटमान में इस गाओं में रादनिति से लेकर सरकारी में के अलग अलग कारिय पर यूवा वे गाओं के के सेवा में अधिकरत है मैं हरी शोदरा समाजी कारी करता है बुग्रिडा हमारा गाउं की उत्रुपती विकरनेर के मालाजा करंशीं गोदरा दवारा की गई थी उन्होंने सर्वे पर्थम हमारी पंचैती गाउं रोनिया को बसाया था और यहां आभादी बढ़ने की वजह से यहां आबग्रिडा पुग्रिड़ा करके उन्होंने सर्वे पर्थम उन्होंने चांदी के हलल से खेती की गए ती तो art क्रुबभ हमारे पार्वासरे लिए जात ऑन्स से थे गों जात रहर ही हो가는 चाहिती, समर्दी और और आर्थी भूपट से सक्षम मानते हैं इसलिए उन्होंने धर्दी माता की पुझा के लिए उस चान्दी की हद्द ही ने चेती करके हमारे गाउं को मशाया था और हमारे गाउं अज शाय दोनीक की देन होगी आर्थी कुपट रूप रहना गाउं समर लोग बाहर अपना व्योसाइब बढ़ा रहे हैं और हमारा ग्राम में सभी रोडों सर्कों से जुड़ा हुआ है चारों तरफ और यहां पर उच्छ से माजयमिक वीजाले भी है एक उपसवाज के केंदर भी है हमारी यहां पर सभी सरकारी सोईदाओं से परिफ़ों हमारा ग वर्तमाल वीदी कोलेज के जेक्स भी हमारे गाउं से है तो हमारा गाउं गाउं ने तिक सिक्षा और आर्थिक रूप से हमारा गाउं कौन रूप से सक्षम है